हेलो, नमस्कार, जय हिंद। मैं विपिन गुप्ता, Lakshya The Exams के यूट्यूब चैनल पर आप सभी साथियों का हार्दिक स्वागत करते हैं। साथियों, आज के इस वीडियो में हम राष्ट्रीय वन नीति पर चर्चा करेंगे। साथियों, राष्ट्रीय वन नीति पर चर्चा करने से पहले हम भारत में इससे पहले हुए वन संरक्षण हेतु जो भी प्रयास हुए उन पर एक नज़र डालेंगे। उसके बाद हम राष्ट्रीय वन नीति की चर्चा करेंगे। साथियों, अगर बात करें हम 1855 में, 1855 में सर्वप्रथम लॉर्ड डलहौजी ने भारत में वन संरक्षण हेतु नियम बनाए। 1855 में ही भारतीय वानिकी चार्टर की उद्घोषणा की गई। भारतीय वानिकी चार्टर की उद्घोषणा तत्कालीन वन अधीक्षक डॉक्टर क्लीलैंड द्वारा की गई। साथियों साथियों 1864 में डॉक्टर डेट्रिच ब्रैंडिस, जो कि भारत के प्रथम महावन निरीक्षक के रूप में नियुक्त हुए, इन्होंने भारतीय वनों के संरक्षण हेतु बहुत प्रयास किए, इसीलिए इनको भारतीय वानिकी का पिता कहा जाता है। 1865 और 1878 में वन संरक्षण हेतु अधिनियमों का निर्माण किया गया। साथियों, ब्रिटिश भारत की प्रथम राष्ट्रीय वन नीति की घोषणा अठारह सौ चौरानवे में लॉर्ड एल्गिन द्वितीय द्वारा की गई। साथियों, इस नीति का मुख्य उद्देश्य था लोक कल्याण को बढ़ावा देना व जंगलों का प्रबंधन करना था। साथियों, इसी नीति के तहत अठारह सौ चौरानवे में सभी प्रांतों में वन विभागों की स्थापना की गई। साथियों, इस नीति के तहत देश का अधिकांश वन क्षेत्र राज्य द्वारा नियंत्रित आरक्षित वन, सुरक्षित क्षेत्र एवं संरक्षित क्षेत्र के रूप में सरकार के अधीन आ गए। अगर साथियों आपको हमारा यह वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ हमारे YouTube channel Lakshya The Exams को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। धन्यवाद। जय।